अमरूद खाने के दस फायदे। डाक्टर से ज्यादा फ़ायदेमंद है अमरूद। सिरदर्द। सूर्योदय से पहले प्रातः कच्चे हरे अमरूद को पत्थर पर घिसकर जहां दर्द होता है वहां खूब अच्छी तरह लेप कर देने से सिर दर्द नहीं उठ पाता। अगर दर्द शुरू हो गया हो तो शांत हो जाता है। यह प्रयोग दिन में तीन चार बार करना चाहिए। खांसी जुकाम। जुकाम के पुराने रोगी जिसका कफ न निकल रहा हो को एक बड़ा अमरूद बीज निकालकर खिला दें और ऊपर से ताजा जल रोगी नाक बंद करके पी ले। दो तीन दिन में ही रुका हुआ जुकाम बहकर साफ हो जाएगा। यदि सूखी खांसी हो और कफ न निकलता हो तो सुबह एक ताजे अमरूद को तोड़कर चबा चबा कर खाने से दो से तीन दिन में लाभ होता है। हृदय रोगों से बचा। अमरूद का औषधीय गुण पाने के लिए फलों के बीज निकालकर बारीक बारीक काटकर शक्कर मिलाकर धीमी आंच पर चटनी बनाकर खाने से हृदय विकार तथा कब्ज में लाभ होता है। कब्ज। प्रातः अमरूद को नाश्ते में काली मिर्च, काला नमक तथा अदरक के साथ खाने से बदहजमी, खट्टी डकारें, पेट फूलना तथा कब्ज का निवारण होकर भूख बढ़ने लगेगी। दोपहर खाने के समय अमरूद को खाने से आंत के दर्द तथा अतिसार में लाभ होता है। अमरूद के गुण का लाभ मिलने के लिए सही मात्रा में सेवन करना जरूरी होता है। पेट दर्द। पेट दर्द यदि आपको एसिडिटी के कारण है और साथ ही पेट में जलन हो रही है तो अमरूद के पत्ते का काढ़ा आपके लिए फायदेमंद हो सकता है, क्योंकि इसमें क्षारीयता का गुण पाया जाता है जो कि एसिडिटी को शांत कर पेट में आराम देता है। अमरूद का फल कब्ज के कारण होने वाले पेट दर्द में कब्ज को दूर कर आराम देता है। हीमोग्लोबिन की कमी। यदि आपको हीमोग्लोबिन की कमी है तो अमरूद का सेवन फायदेमंद हो सकता है, क्योंकि अमरूद आयरन प्रचुर मात्रा में होता है। खूनी बवासीर। पाँच से दस ग्राम अमरूद की छाल के चूर्ण को उसके ही काढ़े के साथ सेवन करने से बवासीर के कारण होने वाले रक्तस्राव तथा खुजली का शमन होता है। अमरूद के गुण का लाभ मिलने के लिए सही मात्रा में सेवन करना जरूरी होता है। गठिया। अमरूद के कोमल पत्तों को पीसकर गठिया के दर्द वाले स्थानों पर लेप करने से लाभ होता है। एसिडिटी। अमरूद के बीज निकालकर पीसकर गुलाब जल और मिश्री मिलाकर पीने से अत्यंत बढ़े हुए एसिडिटी में आराम होता है। आपके लिए ज्ञानवर्धक साबित होंगे। इसके लिए बस आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल बटन पर क्लिक करना है। धन्यवाद।